हेलो फ्रेंट्स गुड इवनिंग बहुत से लोगों की ये समस्या होती है कि उनके गुड़हल के फ्लार पे अच्छी फ्लारिंग नहीं हो रही है तो आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपकी ये शिकायत दूर हो जाएगी वीडियो को अंतक देखिए और रेदी जानकारी अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें कभी-कभी गुड़हल के पौधे पर फूल नहीं आते दोस्तों गुड़हल को अधिक पानी और जादा उर्वरक की ज़रूरत होती है पौधे तो चैनल के पौधे प्रून ना करने पर भी फूल नहीं आते हैं गुड़हल को तेस धूप की ज़रूरत होती है, धूप कम मिलने पर अच्छे फूल नहीं आते हैं गुढ़ःल को समय से खाद यदि नहीं दिया जाता तो भी उस पर अच्छी फ्लारिंग नहीं होती है यानि कि ये सब common reasons हैं जिस वज़े से आपके गुढ़ःल के प्लांट पर अच्छी फ्लारिंग नहीं होती है फ्रेंट्स यदि आपके भी गुडहल या गुलाब के पौधे पर फ्लारिंग नहीं हो रही है तो आज आप इस खाद का इस्तमाल करने के बाद बहुत ही जल्दी यानि विदिन 15 डेज आपको अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा यह बनाना पील जो सभी के घरों में बहुत ही आसानी से मिल जाता है इसे छोटे छोटे टुकडे में कट कर लिया है मैंने इसे बनाना बहुत ही सरल है आप इनके छिल्कों को बनाना के जो छिल्के हैं चार-पाज केलے के छिलके ले लिजये और एक सवा लि्टर पानी ले लिजये और प्लास्टिक का एक कंटेनर जिससे धक्कन से बंद किया जा सके यह खाद अधिक मात्रा में बनाने के लिए अधिक बड़ा कंटेनर ले सकते हैं लेकिन मैंने एक लीटर का बॉटल लिया है दोस्तों सबसे पहले छिलके को कंटेनर में डालना है और उसे पानी से भर देना है फिर आप इस कंटेनर को उठा कर छायादार जगह पर रखिए जहां से 10 दिनों में आपका बनाना पील फर्टिलाइजर बनकर रेड़ी हो जाएगा इसके बाद आप इसे प्रेयोग कर सकते हैं इसका प्रेयोग करना भी बहुत ही सरल है जिन पौधों में आपको यह खाद डालना है उन सभी पौधों में खाद डालने से पहले 2 घंटे पहले पानी लगा दीजे उसके बाद बनाना पील फर्टिलाइजर का प्रेयोग करें गुलाब या गुढ़ल के पौधों में या खाद 15 दिन में एक बार प्रेयोग करें गुढ़ल या गुलाब के एक से दो फिट के पौधों में खाद की मात्रा 50 ml से जादा न रखें और इस करके ही दिया करें अब प्रॉब्लम यह है कि कहां पर यूज करें किस तरीके से बनाना पिल फर्टिलाइजर को यूज करें क्योंकि आपको ये तो बता दिया जाता है कि अब बनाना पिल फर्टिलाइजर को यूज कीजे लेकिन इसमें भी एक आर्ट है कि किस तरीके से इस पौधे पे आप कर सकते हैं यानि कि जिन पौधों की लकड़ी वुड मजबूत होती है जैसे गुलाव, गुड़हल, अनार, कनेर, गुल्दावदी, आदी इन पौधों में आप इस खाद का प्रियोग कर सकते हैं बनाना पील फौटिलाइजर का सबसे अच्छा लाव फुल पौधों में ना करें अडेनियम, सकलैंट आदी में ना करें और चार महीने से छोटे कोई प्लांट आपने लगा रखा है जो अभी अभी ग्रोह करना जिसने शुरू किया है उसमें बनाना पील फौटिलाइजर आप ना दे बनाना पील फौटिलाइजर इस्तemalt करने से प देख लें कि आपका पौधा ज्यादा कमजोर तो नहीं खाद की जो मात्रा आप लगा रहे हैं वह आपके पौधे के लिए कहीं ज्यादा तो नहीं में 42% potassium होता है potassium पौधों के विकास के लिए काफी जरूरी होता है potassium के सहात्या से पौधे खनीज लवण के साथ संक्रिया कर पौधों के विकास को प्रेरित करते हैं अगर आप अपने पौधों में जादा फूल लेना चाहते हैं तो बनाना पिल फर्टिलाइजर का प्रेयोग करना शुरू कर दीजिए यह बहुत ही आजमाया हुआ निस्खा है केला खाने के बाद जो छिलका बचता है उसका हम खाद बनाने में प्रेयोग कर सकते हैं केले के छिलके में दो तरीके से खाद बनाई जाती है यानि कि लिक्विड भी बना सकते हैं आप और इसे ड्राइक फॉर्म में भी तयार कर सकते हैं सुखा कर और इसका पाउडर बना करके स्टोर करके रख सकते हैं और एक एक चमच अपने सभी प्लांट्स पर दे सकते हैं थैंक यू फ्रेंड्स